असलाम अलेकुम मेरे राम डॉक्टर डिवैसनवर है और यह चप्र नम्बर 3 है जो के इंजाइम से रिलेड़ेड़ है इसके हैं से क्यूज देख लेते हैं Now question number 1 है which molecule binds to the active side of an enzyme हर enzyme का जो है वो एक अदर groove होता है जैसे हम active side कहते हैं dimple कहलें group कहलें जहां पर आकर molecule बैठता है जिसके साथ इसने react करना होता है और उस molecule को हम normally substrate का नाम देता है यहां पर बूचाए कि यहां पर आकर कौन बैठता है अब इसमसे कहीं पर भी मुझे substrate नजर नहीं आ रहा इसका मतलब यह simple question नहीं है अब यहां पर बात हो रही है inhibitors की inhibitors वो होते हैं for example यह वली जगह है तो यहां पर आकर अगर बैठेगा तो वो दूसरी variety वाला होता है तो जो यहां पर आकर बैठेगा उसका shape जो है वो किसके जैसा होना चाहिए उसका shape substrate के साथ similar होना चाहिए जब ही वो यहां आकर बैठ सकता और enzyme के activity को रोक सकता है वनना वो यहां बैठ नहीं करेगा तो इसका shape different भी होगा तो कोई फरक्ट नहीं पढ़ता तो यहां आकर बैठेगा यहां पर आकर नहीं बैठेगा तो यहां पर आकर नहीं बैठेगा यहीं पर दूसरी साइट पर जाकर बैठेगा तो comparative inhibitor वो होते हैं जो कि active site पर बैठते हैं now which metabolic process in bacteria is directly inhibited by antibiotic penicillin antibiotic ऐसे chemicals होते हैं जो के small quantity के अंदर required होते हैं और यह जो microorganisms है उनकी growth को रोकते हैं या फिर उनने kill कर देता हैं कैसे kill करते हैं normally यह उनके किसी normal function को जाकर रोकते हैं तो enzyme normally अपना कोई काम कर रहा है इनजाइम बैक्टिरिया या virus है बैक्टिरिया है हमारे पास यह fungus है हमारे पास यह कोई भी organism हैं कोई बैक्टिरिया अपना नॉर्मली function कर रहा है किसी ने किसी enzyme की मदद से तो आप chemical जो ह इनजाइम को जाकर रोक देता है तो यहां पर यहीं पूछा है कि बैक्टिरिया जो है उसके कौन सा process है उसका जिसको जाकर यह वाली antibiotic जिसका नाम है penicillin यह रोकती है तो penicillin जो है ना यह एक category के अंदर आती है जिने हम कहते हैं cell wall synthesis inhibitor ठीक है cell wall synthesis inhibitor तो अगर किसी के बनेंगी तो cell wall basically उसका protective layer होती है जो कि उसे बचा के रखती है अब उसकी cell wall ही नहीं होगी तो bacteria जो है उसका lysis हो जाएगा यह उसका cell destroy हो जाएगा so this is how penicillin वर्ट करते है there are different antibiotics जो के different तरीके से वर्ट करेंगी कुछ जाकर उसकी जो proteins है उन्हें बनने नहीं देंगी उसके ribosomes को जाकर रोग देंगी कुछ उसके अंदर ATP formation को रोग देंगी there are different antibiotics जिनका different mechanisms होता है डिसके तुरू infection को control करते हैं now how does an enzyme अच्छा यह वाली बात जो है penicillin से related यह आपको वहां मिल जाएगी chapter number 3 के बिलकुल last page पे एक box बनाव है जहां पर inhibitors का topic है now how does an enzyme increase the speed of a reaction तो हमें पता है कि enzyme basically catalyst के तौर पर behave करते हैं bio catalyst नहीं हम क्याते हैं और यह reaction की speed को बढ़ाते हैं how मैंने बहुत detail में explain किया है यह क्या करते हैं lower करते हैं activation energy की requirement को activation energy वो है जो कि reaction को start होने के लिए चाहिए तो अगर enzyme नहीं है तो time लगता है activation energy हासिल करने में और इसी लिए reaction slow होता है ज इसको इतनी activation energy चाहिए और यहां से यहां तक energy हासिल करने में उसे लग रहा है एक गंटा तो जब enzyme डालेंगे तो जब इतनी energy होगी तभी reaction स्टार्ट हो जाएगा तो अगर इसमें एक घंटा लग रहा तो इसमें शायद 20 मिन लगेंगे तो reaction की speed fast होगी तो this is how enzymes की reaction की speed को बढ़ाते हैं by decreasing the amount of activation energy required Allosteric side कौन सी होती है तो यह हमारे पास the same as the active side नहीं active side जैसे नहीं होती है जहां पर ATP attached होता है बिलकुल नहीं often involved in feedback inhibition yes Allosteric side जो होती है वह involved होती है feedback inhibition के अंदर यह सही है अ At the opposite side जरूर ही नहीं het is in other side जो हो वह किसी भी तरफाने को शक्ति है तो बेस आंस्ठर यहें तो is often involve in feedback inhibition feedback inhibition क्या होता है एक reaction आपके पास चल रहा है A जो है वो B में convert हो रहा है B जो है वो C में convert हो रहा है C जो है वो D में convert हो रहा है अब D जो है वो use हो रहा है In case D use होना बंद हो जाए तो D accumulate होगा ठीक है अब यह D क्या करेगा जो enzyme number 1 है For example, यह enzyme number 1 है तो इसकी allosteric side के पर जाकर बैठ जाएगा जब यह D यहां पर बैठ जाएगा तो इसकी active side के अंदर change आजाएगा और further यह reaction stop हो जाएगा This is called feedback inhibition तो इसके अंदर usually binding जो होती है वो allosteric side के पर होती है Now a temperature beyond the optimum optimum temperature हो होते है इसके पर best activity हमें देखने को मिलती है तो अगर temperature beyond optimum हो जाए optimum temperature से आगे पीछे हो जाए तो क्या हमें change हो हो देखने को मिलेगा ओके तो option number one है कि it can affect the shape of an enzyme this is the right answer ठीक है this is the right option beyond optimum temperature जब temperature उससे जादा हो जाता है जो enzyme का shape हो चेंज होने लगता है because higher energy जब उने मिलती है तो bonds जो हैं वो आगे पीछे होने लगते है तो enzyme का shape change हो सकता है it lowers the energy of activation बिलकुल नहीं it makes less susceptible to disease somewhat देखें अगर आप बात करते हैं body के option temperature की जो कि 37 degree Celsius होता है तो उसके उपर अगर temperature जाता है तो उसे हम fever का नाम देते हैं ठीक है fever के अंदर low grade fever जो होता है that helps the body और ये bacteria की growth को hold करता है रोकता है और body को repair करने में help करता है तो yes उसके अंदर आप cancer हो सकता है पर यहां पर specify नहीं किया कि कौन सी disease is her disease के अंदर fever जो हो काम नहीं करेगा infectious disease की बात करें तो उसके अंदर high temperature काम करेगा similarly what type of infectious disease her infectious disease के अंदर नहीं होगा then how beyond optimum temperature की बात नहीं की कि कितना beyond अगर बहुत जोदा high temperature है तो वो adversely affect करते है body को तो यह जो है वो correct answer नहीं हो सकता ठीक है इसको इन्होंने option दिया है हाला के both A and C तो A और C, A जो है वो बिल्कुल correct option है, C जो है वो somewhat correct है बड़ यहां पर चुके specify नहीं किया गया तो we are not selecting it तो A जो है वो right answer है it can affect the shape of the enzyme now nucleic acid which also serve as enzymes there are some nucleic acid जो के nucleotides के बनेवे molecules होते हैं and they can serve as enzyme तो उन्हें हम नाम देते हैं ribozyme का, तो ribozyme these are the molecules ribozyme are the molecules जो के हैं तो nucleic acid but they behave as an enzyme तो previous video के अंदर previous chapter के mcqs के अंदर हमने बात की थी कि कैसे DNA जो है उससे हमारे पास बनता है RNA और फिर इस RNA से जो है वो ribozyme बनाते हैं protein तो protein के अंदर वो क्या करते हैं amino acids को मिलाते हैं और उन्हें जोडते हैं तो यह जोडने वाला जो काम है यह ribozyme के अंदर जो है वो ribozyme मौझूद होता है ribozyme के अंदर enzyme की तरह काम करने वाला nucleic acid मौझूद होता है जिसे हम ribozyme कहते हैं और यही नमाइनो acids को जोडता है nuclear protein भी प्रिश्ली वीडियो के अंदर बात रुची थी nucleic acid जो प्रोटीन के साथ मिल जा तो उसे nucleic protein कहते है this is chromosome co-enzyme एक ऐसा organic molecule होता है जो के loosely attached हुआ होता है enzyme के साथ now the activity of almost every enzyme in a cell is regulated by enzymes की activity जो है उन्हें regulate करने के लिए हमारे पास एक system होता है जिसे हम feedback mechanism कहते है so this is feedback inhibition इसमें होता यह है कि अगर कोई reaction चल रहा है हमारे पास और उससे बनने वाला जो product है वो अगर इस्थिमाल नहीं हो रहा है तो वो क्या करता है उसी series के अंदर जो enzymes हैं उनमें से किसी के साथ जाकर bind कर जाता है usually first enzyme के साथ bind करता है और उस पूरे के पूरे रियक्शन को रोग देता है तो उससे यह होता है कि further product जो है वो नहीं बढ़ता this is called feedback inhibition और इस तरह से जो enzyme के activity उसे regulate किया दाता उसे control किया जाता है non protein part of an enzyme अच्छा इसके अंदर बहुत ज़्यादा confusion होता है लोगों को अच्छा अब देखें यहां पर हमारे पास जो option दिये हैं उनमें पहला option है prosthetic group अगर आप बुक के अंदर देखेंगे तो बुक के अंदर यह exact line लिखी है कि the non protein part जो है this is called a prosthetic group तो अगर यह student particular तो फॉरण से prosthetic group लगा देगा दूसरा अगर देखें तो option दिया है को enzyme now this is again the non protein part ठीक है यह भी non protein part होता है organic होता है वो अलग बात है loosely attached होता है वो अलग बात है बढ़ होता तो non protein part है ना और अगर आप इसे देखें तो again this is a non protein part तो इसके अंदर all of these को option भी दिया है तो correct answer हमारे पास all of these है static group ना के co factor क्यों क्योंके इसमें all of these को option दिया हुआ now let's suppose के अगर इसके अंदर all of these को option ना दिया जाए तो यह तीन options अगर आपको दिये जाए तो non protein part को हम कहते है co factor क्यों क्योंके co factor के अंदर यह दोनों चीज़े आती है मैंने properly explain किया है कि एक protein part होता है और एक non protein part होता है protein part को तो हम कहते है apple enzyme ठीक है non protein part जो है उसे हम co factor कहते है और फिर इसके अंदर division होती है या तो inorganic या organic organic के अंदर फिर अगर loosely attached है तो वो enzyme और अगर tightly bound है तो वो static group कहलाता है तो यह सब co factor में आ रहा है तो अगर यहां all of these को option हटा दूँ तो correct answer होगा co factor और अगर मैं co factor भी हटा दूँ तो फिर correct answer होगा prosthetic group ठीक है क्योंके book के अंदर line लिखी है बड़ अगर यहां पर यह सब दियावा है और इसके अंदर all of these यह तो this is the right answer ठीक है तो फिलाल के लिए हमारे पास all of these is the right answer the protein part of the holo enzyme अच्छा यह आगे मैंने बताया कि यह वाला enzyme जो है जिसके अंदर protein और non protein है holo enzyme भी क्यालाता है इसका जो protein part है उसके लिए क्या वर्ड यूश के अजाता है तो वह राइबोजाइम वह नुक्लिक आशिन है जो के behave करते है किसके तौर पर वह RNA है जो के enzyme के तौर पर behave करते है अभी पीशे बात होगी हमारी को enzyme वह है जो के organic है और loosely attached है acyl glycerol जो है यह lipids की variety होगे है now magnesium जो है हमारे पास यह एक inorganic activator है activator वह होते हैं हमारे पास जो किसने किसी enzyme के activity को increase कर रहे होते है magnesium जो है यह किस enzyme का activator है तो यह phosphatase enzyme जो है उसका activator है जबके जो carbonic anhydrase है इसका activator जो होता है वह zinc होता है hexokinase जो है यह खुद activator के तौर पर behave करता है जो हमारे पास processor इसको glycolysis कहते हैं जिसके अंदर glucose pyravic acid के अंदर breakdown होते है तो उसमें यह enzyme के लिए activator के तौर पर behave करता है अभी जो phosphatase है यह एक तरह का enzyme होते है जो basically किसी भी molecule में से phosphate group को remove करता है ठीक है जबके इसके opposite जो है वो molecule इसके opposite जो है हमारे पास enzyme होता है जिससे हम कहते हैं phosphorylase या kinase ठीक है तो kinase जो होते हैं basically के लिए यह phosphate add करते है तो phosphate को add करवाना जो है यह kinase के जिम्मदारी होती है और remove करवाना जो है phosphatase के जिम्मदारी होती है carbonic enhydrase chapter number 3 के अंदर आएगा यह एक ऐसा enzyme है जो के carbon dioxide or water को combine करवाता है और carbonic acid बनवाता है ठीक है इसके जरीए यह carbon dioxide के transport में काम आता है sorry h2 co3 ठीक है जो के further break होता है यह carbon dioxide की उसके अंदर काम आता है और यह body के अंदर acid और base के balance को maintain करने में भी help करता है क्योंकि यह nephrons के अंदर भी work कर रहा होता है so this is it these are the mcqs from the third chapter कर अंदर